सत्रह के पहले अड़तीस जनपद थे जो बाढ़ से प्रभावित होते थे। अगर मैं विगत वर्ष की बात करूं तो ये मात्र चार जनपदों तक सीमित हो गया है। प्रबंधन और उसके साथ नेक नियति, यह एक संबंधित विभाग से जुड़ी हुई, और दूसरा समय पर किए गए प्रयास। एन डी आर एफ और एस डी आर एफ यू पी के अंदर कार्य कर रही है, एन डी आर एफ वाराणसी और गाजियाबाद में काम कर रही है। एस डी आर एफ की तीन बटालियन हम लोगों ने दो हज़ार सत्रह में गठित की थी और उनकी अच्छी ट्रेनिंग देने के साथ ही उस कार्यक्रम को आगे तो बढ़ाया गया है। पी ए सी की सत्रह ऐसी कंपनियां हम लोगों ने गठित की हैं जो फ्लड यूनिट के रूप में और आपदा के समय में कहीं भी राहत कार्य करने के लिए सदैव तत्पर रहती हैं और वह भी उत्तर प्रदेश के अंदर वर्तमान में चल रहा है। और मैं सदैव से इस बात को मानता रहा हूं कि हम लोग देखते थे बचपन में जब स्कूल कॉलेजेस में हम लोग पढ़ते थे तो स्कूली पाठ्यक्रम का हिस्सा होता था आपदा से संबंधित विषय, और आपदा से संबंधित इन विषयों पर काफ़ी चर्चाएं होती थी, बताया जाता था भूकंप आना है तो भूकंप के समय घर के अंदर जाने की बजाय घर के बाहर निकलो, कहाँ पे खड़ा होना, कैसे सुरक्षित रह सकते हैं, आग लग गई हो तो कैसे बचाव करना है, बाढ़ के समय हमें क्या करना चाहिए। पाठ्यक्रम से सारे विषय हटा दिए गए। एक अच्छी शुरुआत है आपदा मित्रों की तैनाती और उनके ट्रेनिंग के कार्यक्रम, और मुझे लगता है इसको बड़े पैमाने पर आगे बढ़ाने के साथ साथ स्कूली पाठ्यक्रम और उन बच्चों की ट्रेनिंग ग्राम पंचायतों के इसके साथ जोड़ना है। दूसरा, मैंने एस डी एम ए के सामने एक बात और कही थी, आकाशीय बिजली से उत्तर प्रदेश के अंदर बड़े पैमाने पे मौतें होती हैं और वह भी आप देखते होंगे कि आकाशीय बिजली से गिर जो भी मौतें होती हैं उसमें पिचहत्तर से नब्बे फीसदी मौतें हमारे दो जनपदों में होती हैं, मिर्जापुर और सोनभद्र जनपद में। इन दोनों जनपदों में मौतें होती हैं। अर्ली वार्निंग सिस्टम वहां लगाना है और ये संभव है, तकनीक आज विकसित हो चुकी है। इस दिशा में प्रयास करते हुए हम लोग बड़े पैमाने पर जनहानि को रोक सकते हैं और इस दिशा में एस डी एम ए उत्तर प्रदेश कार्य कर रहा है। और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि कहीं भी आकाशीय बिजली गिरने से होने वाली जनहानि को रोकने के लिए आने वाले समय में कम से कम चार से छह घंटे पहले अगर हम उस क्षेत्र में सायरन बजाने या वहां पर कोई और अलर्ट उन लोगों को हम देने की कोई व्यवस्था कर सकते हैं तो बड़े पैमाने पे मौतें रोक रोकी जा सकती हैं। एक दिन तो दो वर्ष पहले की घटना है, आपने देखा होगा जब एक ही दिन में लगभग पिचासी लोगों की मौत हुई थी, जिसमें से पैंतीस यूपी के थे और शेष बिहार के अंदर भी घटना उसी दिन घटित हुई थी। एक साथ आकाशीय बिजली से मौतें हुई थी, ये बड़े पैमाने पे होती है। और उसमें से जो मौतें हुई थी सब मिर्जापुर और सोनभद्र में मौतें हुई थी। बुंदेलखंड में एक दो थी, लेकिन ज़्यादातर ये उसी क्षेत्र में हुई थी और बिहार के अंदर भी एक दो जनपदों के अंदर ये घटनाएं घटित हुई थी। अग्नि से जुड़ी हुई, अग्निकांड से जुड़ी हुई घटनाओं को भी ध्यान में रख करके हम इसके बारे में बहुत अच्छा कार्य कर सकते हैं और इसको सभी को जोड़ना चाहिए। दूसरा, जब हम आपदा की बात करते हैं तो भारतीय मनीषा ने इसको तीन भागों में विभाजित किया है। एक को आधिदैविक के रूप में माना है, जिसको हम दैवीय आपदा मान लेते हैं, जिसको आप आपदा मान लेते हैं। एक आदि भौतिक है, किसी हिंसक प्राणी के द्वारा किया जाने वाला नुकसान। आप देखते होंगे कि हमारे जो नेपाल से सटे हुए क्षेत्र हैं, जहाँ पे हमारी सेंचुरीज हैं, उसके आसपास अक्सर जंगली जानवरों के हमले से मनुष्य और जंगली जानवरों के आपसी द्वंद्व के कारण बहुत बार जनधन की हानि होती है। उसको भी हम लोगों ने प्रदेश के अंदर आपदा की श्रेणी में डाला है। तीसरा है आध्या आध्यात्मिक, जो किसी भी शारीरिक और मानसिक व्याधि के कारण नुकसान होता है। कोरोना कालखंड में आपने देखा होगा, कोरोना इस सदी की सबसे बड़ी महामारी थी, हजारों मौतें हुई। दुनिया के अंदर एक वायरस ने, एक अदृश्य वायरस ने पूरी दुनिया को लिटा के रख दिया, बांध दिया। और उस दौरान समय से लिए गए निर्णय और समय पर की गई कार्रवाई के बेहतर परिणाम रहे हैं। भारत का कोविड प्रबंधन दुनिया के अंदर एक मॉडल के रूप में देखा गया, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में समय समय पर जो निर्णय लिए जाते रहे और स्वयं पूरे अभियान को उन्होंने स्वयं लीड किया, परिणाम भारत के पक्ष में था। दुनिया के तमाम विकसित देश जिनका नेतृत्व उन्हें लीड नहीं कर पाया, वे पिछड़ते हुए दिखाई दे, वहां लाखों की संख्या में मौतें होती हुई दिखाई दी। सड़क दुर्घटना इसमें से एक चुनौती हम सबके सामने है। मुझे बताते हुए एक बहुत दुखद सच है कि उत्तर प्रदेश में मार्च दो हज़ार बीस से लेकर के आज की तिथि तक तेईस हजार छह सौ इकतीस कुल मौतें कोविड महामारी से हुई।
लेकिन पिछले ढाई वर्ष के अंदर कोरोना जैसी महामारी ने, जिसने पूरी दुनिया को पस्त कर दिया था, उस महामारी से मौतें होती हैं तेईस हज़ार छह सौ और सड़क दुर्घटना में अकेले उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष बाईस हज़ार से अधिक मौतें होती हैं। एक बहुत बड़ी चुनौती है हम सबके सामने। और मेरा मानना है अवेयरनेस का अभाव है, सड़क इंजीनियरिंग की कुछ जगह कमी हो सकती है, लेकिन अवेयरनेस भी इसमें कहीं ना कहीं लोग हेलमेट पहन के नहीं चलेंगे, सीट बेल्ट लगा के नहीं चलेंगे, ओवर स्पीडिंग होगी, शराब पी करके वाहन चलाएंगे। थोड़ी भी हम उन लोगों को इसके बारे में प्रशिक्षित कर लें, थोड़ा भी उनके उनको इसके बारे में जानकारी दिला दें, स्कूल कॉलेजेस के पाठ्यक्रम का हिस्सा बना लें, आपदा मित्र इन सब के साथ साथ इन सभी के बारे में लोगों को अवगत कराना प्रारंभ, एक हम लोग हैंडबिल बना करके स्कूल स्कूल में जाकर के इसके बारे में बताना प्रारंभ कर लेंगे तो व्यापक पैमाने पे होने वाली जन और धन की हानि को रोका जा सकता है। मुझे प्रसन्नता है कि दो दिनों के तक इन नौ राज्यों से जुड़े हुए सभी अधिकारीगण, एन डी एम ए और एस डी एम ए के सभी अधिकारी और प्रतिनिधिगण अपनी सफलतम जो आपके यहाँ के प्रयोग हैं उन सब पर अध्ययन करेंगे, चिंतन करेंगे, मंथन करेंगे और इन दो दिनों के अंदर किसी एक ठोस निष्कर्ष पर पहुंच करके किसी भी प्रकार की आपदा से होने वाले जन और धन की हानि को न्यूनतम और फिर जीरो स्तर तक पहुंचाने में आप किसी एक निष्कर्ष पर अवश्य पहुंचेंगे और उसका व्यापक लाभ आने वाले समय में देश को प्राप्त होगा। इस विश्वास के साथ इस दो दिवसीय क्षेत्रीय आपदा प्रबंधन की राज्य स्तरीय इन कॉन्क्लेव के उद्घाटन कार्यक्रम के अवसर पर मैं इस पूरे कार्यक्रम के प्रति अपनी शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद।